दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel Mansingh Expert में। दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं pi network के KYC को लेकर के। जी हाँ दोस्तों दोस्तों बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको अभी तक KYC का ऑप्शन Notification अभी तक नहीं मिला है। तो दोस्तों बेसिकली मैं इसी के ऊपर बात करूंगा, चर्चा करूंगा कि कैसे आपको KYC का Notification मिलेगा। तो दोस्तों अगर ये काम आप कर देते हैं तो Notification आपको 100% बहुत जल्दी मिल जाएगा। दोस्तों उसके लिए आपको जो है कि ब्रेन स्टॉर्म पे आपको क्लिक करना है। ब्रेन स्टॉर्म पे आप जब दोस्तों यहाँ पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे आपको एक पेज खुलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों बेसिकली आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ इसका प्रोसेस। यहाँ ब्रेन स्टॉर्म पे आप क्लिक करेंगे तो दोस्तों एक फॉर्म खुलेगा यहाँ पे KYC का, welcome to Pi brainstorm. तो यहाँ पे दोस्तों आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद ई पासपोर्ट आपको जो कि KYC करने के लिए आएगा। उसके बाद डिसेंट्रलाइज KYC यानी कि वीडियो चैट के द्वारा। तो दोस्तों हम लोग को बेसिकली बहुत सिंपल तरीके से यहाँ पे KYC करनी है, तो हम लोग को इस पा, इस पासपोर्ट के द्वारा KYC कर रहे हैं, ठीक है। यानी हम लोग के पास आधार कार्ड, पैन कार्ड, हम लोग के पास आईडी प्रूफ है, तो हम लोग बेसिकली ऊपर वाले जो KYC है बहुत सिंपल है, तो हम लोग उसी के द्वारा KYC करेंगे। तो दोस्तों हम लोग उस पर लाइक पे क्लिक करना है। और दोस्तों सबसे ज़्यादा लाइक देख सकते हो, सबसे ज़्यादा लाइक यहाँ पहले वाले KYC को दिया गया है, तो हम लोग भी पहले वाले KYC से यहाँ पे KYC का Notification लेने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग सिंपली यहाँ पे जो कि क्लिक करेंगे एक लाइक पे, ठीक है। तो दोस्तों लाइक पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक और फॉर्म आएगा, ठीक है। आपको ध्यान देना है, यहाँ पे डोनेट पाई लिखा आएगा, ठीक है। आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे, सिंपली यहाँ पे डोनेट पाई लिखा हुआ है। आपको सिंपली डोनेट पाई पे क्लिक कर देना है। वहाँ पे क्लिक करते ही दोस्तों आपको आपके सामने एक फॉर्म, नेक्स्ट फॉर्म आएगा। यहाँ पे आपको जीरो दिखेगा, तो जीरो को आपको हटा के आपको यहाँ पे वन पाई आपको डोनेट करना है, ठीक है। आप चाहे तो जितना पाई डोनेट कर सकते हैं आपके ऊपर है। यहाँ हम एक पाई डोनेट करते हैं, ठीक है, एक कॉइन। तो हम एक कॉइन यहाँ पे जो कि फिलअप कर दिए हैं। उसके बाद डोनेट पे क्लिक करते हैं। डोनेट पे तो दोस्तों जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं apply for KYC आ चुका है, ठीक है। apply for KYC का फॉर्म खुल चुका है। यहाँ पे हम लोग apply form apply for KYC पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने एक फॉर्म आएगा। इस फॉर्म को दोस्तों सिंपली आपको भर देना है। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है KYC डॉक्यूमेंट्स। आपको किस टाइप से, किस तरीके से आप KYC अपना करना चाहते हैं उस तरीके से आपको यहाँ पे फॉर्म को फिलअप करना है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको जो है कि अपना कंट्री पहले सेलेक्ट करना है। तो हम इंडिया से हैं तो हम इंडिया सेलेक्ट करना है। आप जिस कंट्री से हैं आप वहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी ऑल कर लीजिए ताकि आने वाले सभी वीडियो का Notification आपको मिलता रहे, ताकि आपको कोई भी जानकारी आपसे मिस ना हो पाए। तो दोस्तों यहाँ पे do you have a passport the to pass the KYC, यहाँ पे हमें जो कि यस करना है, ठीक है। और इसके बाद दोस्तों लिखा है do you have a government issue national ID card to pass the KYC। तो दोस्तों यहाँ बेसिकली आपको दोनों पे ही यस करना है, ठीक है।
क्योंकि हमारे पास नेशनल आईडी कार्ड है तो हम नेशनल आईडी कार्ड से ही करेंगे, चाहे आधार कार्ड हो चाहे पैन कार्ड हो, कोई भी आईडी कार्ड आप यहाँ पर लगा सकते हैं, आपको वो ऑप्शन दिया जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों बेसिकली आपको ये काम करना है जो जो मैं आपको बता रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग को जो है कि पाई कम्युनिटी यहाँ पे कुछ नहीं भरना, हमको यहाँ पे नो कर सकते हैं, तो यहाँ पे हम नो कर देते हैं, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपको नेक्स्ट आएगा, आएगा नेक्स्ट यहाँ पे करना क्या है, आप ये ध्यान दीजिए। यहाँ पे दोस्तों आपको करना क्या है, do you plan the create Pi app on the Pi's platform. यहाँ पे यानी कि आपको कोई भी प्लान है जो आपके पास जो पाई के, पाई के हो, आप कुछ प्लान आइडिया कुछ दे सकते हो। तो हमारे पास कोई आइडिया कुछ प्लान नहीं है जो हम क्रिएट करके आपको उनको कुछ दे सकते हैं, तो हमें कुछ प्लान क्रिएट नहीं करना है, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे दोस्तों हम लोग क्या करेंगे कि नो कर देंगे। दोस्तों उसके बाद है what will your app do. यहाँ पे दोस्तों हमें कुछ नहीं भरना है, आप चाहे तो यस नो कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो उसके बाद दोस्तों आपके सामने यहाँ पे आएगा do you plan to sell goods in exchange, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आपको नो कर देना है, एक्सचेंज फॉर पाई। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग को यहाँ पे जो कि यहाँ पे नो कर देना है, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद दोस्तों what good do your plan to sell for Pi, तो यहाँ पे दोस्तों कुछ नहीं भरना आपको। यहाँ पे दोस्तों आपको दोनों में नो नो कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको will your spend Pi in Pi app, तो दोस्तों यहाँ पे दोस्तों आपको ध्यान देना है कि will, will your spend Pi in Pi app, तो यहाँ पे दोस्तों आपको भी यहाँ पे नो करना है। यानी कि बेसिकली आपको सारे यहाँ पर तीनों टैब भी नो करना है और कुछ भी यहाँ भरना नहीं है, और सीधा आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देना है। दोस्तों सबमिट पे क्लिक कर thanks for answering, यहाँ पे आपने जो आंसर यहाँ पे दे दिया आपने, ठीक है। तो उसके बाद दोस्तों क्या होगा कि आपका एक पाई हो सकता है अभी कट जाए, या फिर आप जब KYC आपके Notification KYC का आएगा तब आपका एक कॉइन कट सकता है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर देना। Thanks for watching.